जब माफिया अतीक एहमद को गुजराच से उत्तर प्रदेश लाया जा रहा था तब मीडिया ने नगनता की वाहियात रिपोर्टिंग की और बेहूदगी की तमाम हदों को पार कर दिया आज तक न्यूस चैनल ने जब माफिया अतीक एहमद पेशाब कर रहे थे बाकाइदा उस लम्हे को लेकर कवरिज किये दोस्तों मजाग नहीं कर रहा हूँ देखिया आपकी स्क्रीन्स पर ये वो स्टिल तस्वीर है अब मैं आपको दिखाना चाहता हूँ वो लम्हा जो शर्मनाक हरकत इन्होंने की है दोस्तों मैं पहले ही आपसे माफी मांगना चाहूँगा कि मैं आपको ये वीडियो दिखा रहा हू की और ले जाए जा रहा है यहां पर अतिक को शायद हम आपको बता दें कि थोड़ी देर के लिए ये वेन क्यों रुकी थी उसके पीछे एक वज़े है दरसल अतिक को यहां पर दोस्तों मगर सुबे से लगातार माफिया अतिक एहमद को जिस तरह की कवरिश दी जा रही थ की एक बात सपश थे कि मीडिया को यह हिदायत दी गई है कि जिस तरह से संसद के अंदर काले कपड़े पहन कर संसद प्रदर्शन कर रहे थे उस प्रदर्शन पर माफिया अतिक एहमद की कवरिज का जो है परदा डालना है देखिए पहली ये वीडियो देखिए किस तरह से माफिया अतीक एहमत जिस गाड़ी में सवार है वो गाड़ी आ रही है और किस तरह का कवरेज मानो कोई वियाईपी आ रहा है कोई बहुत महान हस्ती आ रही है दोस्तों देखे किस तरह का कवरेज किया जा रहा था आपके सामदे दोस्तों मुद्दा साफ था मकसद ये था कि जिस तरह से राहूल गांधी से उनका घर शीना जा रहा है उनकी सदस्ता चीन ली गई और जिस तरह से सांसद काले कपड़े पहन कर प्रदर्शन कर रहे थे मकसद ये था कि मीडिया अपने 24 घंटे की कवरिज में इसे पूरी तरह से छिपा दे मगर ये तो मीडिया का खेल है मैं इसके लिए तयार था मगर आज जानते सबसे शर्मनाग बात मीडिया का जो पूरा कवरिज था न वो बार-बार ये कह रहे थे कहीं रास्ते में गाड़ी तो नहीं पलट जाएगी याद कीजे गैंग्स्टर विकास दुबे जब उसे लाया जा रहा था तो गाड़ी पलट जाती है और फिर उसका कथित एंकाउंटर हो जाता है अगर वो विकास दुबे जंदा रहता तो नजाने कितने सफेद पोशों के राज खोल देता उत्तरपदिश सरकार के उस नौकर शाह के भी राज खोल देता जिनकी पतनी एक बहुत बड़ी सेलिबरिटी है और वो अकसर माफिया के घर खाना खाने जाते थे उनके शादी के समारों में दिखते थे कई राज सामने आ जाते क्योंकि विकास दुबे बहुत पावरफुल गैंसिर था उसने हमारे आठ उत्तरपदेश पुलीस के जवानों को मौत के घाट उतार दिया था उत्तरपदेश के पुलीस गुहार लगाती रही कि विकास दुबे पर कावु पाईये कुछ आक्शन नहीं लिया गया फिर उसने हमारे आठ से नौ पुलीस जवानों को मौत के घाट उतार दिया अगर वो जिन्दा रहता तो उसकी जुबान से कई राज सामने आते मगर उसका इंकाउंटर कर दिया गया मीडिया इसी तरह से अतीक एहमत को लेकर भी उम्मीद कर रही थी कि गाड़ी पलट जाएगी मगर मीडिया असली सवाल नहीं पूछ रही थी मसलन उनके साथ अशिरफ नाम का शक्स था उससे तो मीडिया यही कह रही थी क्या गाड़ी पलट जाएगी सुनिए आप से सवाल पूछना चाहता हूँ मीडिया यह गाड़ी पलटाना क्यों चाहती थी क्या मीडिया को यह नहीं पता कि राजनीतिक तौर पर माफिया अतीक एहमद जो हैं वो कितने जरूरी हैं भारती जनता पार्टी के लिए और सबसे बड़ी बात आखिर गाड़ी पलटाने की पत्रकारिता करने ही क्यों क्योंकि जो गुनाह माफिया अतीक एहमद ने किये हैं उसकी सजा उसे कानून के दाइरे में मिलनी चाहिए मैं आपको बतलाना चाहता हूँ दोस्तों कि जो सवाल मीडिया को पूछने चाहिए थे वो बिलकुल नहीं पूछ रहा और पत्रकार संजय शर्मा ने अपने स्ट्वीट के जरिए ये सवाल आपके सामने रखे हैं इन तस्वीरों के साथ इन तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि जो माफिया है वो भारतिय जनता पार्टी के मंतरी नंदी के साथ दिखाए दे रहा है और उनके चेहरे के भाव देखिए पूरे स्क्रीन्स पर देखिए क्या मीडिया ये सवाल करेगा कि माफिया अतीक एहमद की क्या निकटता है नंदी के साथ जो कि भाजपा के एक मंतरी है क्या सवाल पूछ रहे हैं संजे शर्मा मैं आपको पढ़के सुनाना चाहता हूँ ये फोटो योगी के मंतरी नंदी की है आपने अपनी प्रेमिका को भी इतने प्यार से नहीं दिखा होगा जैसे मंतरी जी अतीक को देख रहे हैं गोधी मीडिया के चैनल आधी रात को अतीक का काफिला दिखा रहे हैं सभी देख रहे हैं कि जेल से निकल कर गाड़ी में बैठने तक अतीक क्या बोला कोई नहीं सुन पाया मगर इन चैनलों ने सुन लिया कि वो कह रहा है कि मेरी हत्या हो जाएगी सोजाईए आप लोग अतीक का कुछ नहीं बिगडेगा प्रयाग राज और फूलपुर में वो मुसल्मानों के वोट काटता है और फाइदा बीजेपी को होता है गोर कीजे संजेश हर्मा यहां क्या कह रहे है प्रयाग राज और फूलपुर में वो मुसल्मानों के वोट काटता है और फाइदा भाजपा को होता है अतीक पुलीस से अभी भी तेवरों से बात कर रहा है और गोदी मीडिया कह रहा है कि वो काँ पर आए किसी की हैसियत नहीं वो दिखाए कि योगी के मंत्री नंदी का दोस्त है वो सरकार के अफसर उसके परिजनों की सेवा में रहते है आराम से कल आएगा और मीडिया आपको फर्जी कहानी सुनाते रहेगा कल तक कितने अच्छे सवाल यहां सजय शर्मा रख रहे है नंदी के साथ अतीक के रिष्टे इस पर किसने सवाल किया फूल पुर और इलाबाद में जिस तरह से मुसल्मानों के वोट अतीक काटता है जिससे वीजेपी को फायदा होता है इसका सवाल किसने आपके सामने रखा मगर भारतिय जनता पार्टी की शवी कुमान बनाने के लिए एक ड्रामा रचा जा रहा था कि गाड़ी पलट सकती है माफिया अतीक जो हैं उसका एंकाउंटर हो सकता है कुछ भी कहना कुछ भी कहना जो अपने आप में कितने शर्मनाग बात है और देखिए मीडिया का जो coverage था मैं आपको एक वीडियो दिखाना चाहता हूँ इस वीडियो में जिस गाड़ी को ड्राइवर चला रहा है वो कह रहा है कि आपके चलते, मीडिया के चलते गाड़ी पलट जाएगी देखिए मीडिया वाले अक्सिडेंट करवाएंगे हम लोगों का मीडिया का इतना शर्मना coverage था दोस्तों कि जो गाड़ी चला रहा है ड्राइवर वो ही ये बात कह रहा था वाकई आज पूरे इस coverage में इस अतीक coverage में मीडिया का निहायत ही शर्मनात चेहराया है मगर जैसे की मौतरमा कंगना एक अपनी फिल्में कह गई है न कि अभी तो इन्हें अभी तो इन्हें और जलीलोना है अभिसार शर्मा को दीजे अजासत स्वतंत्र और आजाद पत्रिकारिता का समर्थन कीजे सच में मेरा साथ ही बनिये बहुत आसान है दोस्तों इस join बटन को दबाईए और आपके सामने आएंगी ये तीन विकल्प इनमें से एक चुनिये और सच के इस सफर में मेरा साथ ही बनिये झाले पत्रिकारिता के बनिये